नमस्कार दोस्तों, और स्वागत है आपका आपके अपने ही YouTube चैनल BEd exam पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं LONG Answer Type Question, जो कि BEd 1st Semester के एग्जाम में आने की इनकी पूरी संभावना है। इन क्वेश्चन का चुनाव करते हुए दोस्तों मैंने पूरा ख्याल रखा है कि ये क्वेश्चन इस बार के एग्जाम पैटर्न को मैच करते हों, साथ ही साथ ये वो क्वेश्चन है जो कई बार रिपीट भी हुए। तो मेरा सुझाव यही होगा कि आप अपनी तैयारी तो करें ही, जो भी प्रश्न आपको महत्वपूर्ण लगता है उन्हें ज़रूर पढ़ें, मगर जो क्वेश्चन मैं अभी आपको थोड़ा सा सुझा रहा हूँ इनको ज़रूर से ज़रूर आप कर लें, इन प्रश्नों को बिल्कुल भी ना छोड़ें। और अगर आप मेरे सुझाव को थोड़ा फॉलो करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ से आपका जो एक या दो प्रश्न जो भी करना है आपको परीक्षा में सेक्शन सी से, जहाँ तक हमें पता है सिर्फ एक ही प्रश्न करना होगा आपको, तो वो आपको इसी सेक्शन से जो मैं भी क्वेश्चन बता रहा हूँ यहीं से आपको मिल जाएगा। बट फिर भी आप इसके अलावा भी अगर समय मिले तो आप उन क्वेश्चन को ज़रूर तैयार करें। ऐसा ना करें कि सिर्फ जो क्वेश्चन मैं ही बता रहा हूँ उन्हीं के ऊपर फोकस करें। लेकिन हाँ, ये जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ से मैं अपने अनुभव से बताता हूँ कि आपको 90% चांसेस है कि यहाँ से ही आपके वो सारे क्वेश्चन रिपीट हो जाएंगे। तो LONG Answer Type Question के लिए कुछ क्वेश्चन जो मैंने अब रिपीट किया, आप प्लीज़ इनको देख लें और आप उसके हिसाब से अपनी तैयारी भी करते रहें। इनके सॉल्यूशन अगर आपको चाहिए तो प्लीज़ आप मुझे कांटेक्ट करें। जैसा कि मेरे टेलीग्राम ग्रुप में बहुत सारे हमारे मित्र जुड़े हुए हैं, तो आप वहाँ भी कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको अगर चाहिए तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा उनके सॉल्यूशन आप तक पहुंचाने की। तो फिलहाल पहले क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो हम ले लेते हैं, ये सारे मिक्स क्वेश्चन हैं, मैंने सीक्वेंस में आपको अलग-अलग रखा है, बट ये सारे आपके 2016 से लेकर आखिरी जो क्वेश्चन पेपर हुआ है आपका, यानी कि 2019 तक का, तब तक के क्वेश्चन में से जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मुझे बेस्ट क्वेश्चन लगे वो है। तो पहला क्वेश्चन देखिए, क्योंकि हम लोग CHILDHOOD के सब्जेक्ट के ऊपर पेपर दे रहे हैं, जो हमारा मेन सब्जेक्ट है वो CHILDHOOD का है, तो यहाँ से एक क्वेश्चन बनना तो पक्का लगता है कि आपको होगा। तो जो दो तीन क्वेश्चन आपको मिलेंगे उसमें से जो आपको सिर्फ एक करना है, उसमें से हो सकता है कि ये एक प्रश्न हो कि describe in detail the characteristics of social and emotional development of CHILDHOOD। देखिए, अब बहुत ही साधारण सा कॉमन सा प्रश्न है, पूछे जाने की पूरी संभावना है, जिसमें आपसे यही पूछ रहा है कि बाल्यावस्था में सामाजिक एवं संवेगात्मक विकास की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। तो दोस्तों आप सबको पता है, तो ऐसे क्वेश्चन को देखिए आप एक रखेंगे, पहले तो आप बाल्यावस्था की थोड़ी सी परिभाषा देंगे जब उत्तर लिखेंगे आप, उसके बाद सामाजिक और संवेगात्मक विकास को अलग-अलग करके परिभाषित करेंगे। तो सबसे पहले आप बता देंगे कि बाल्यावस्था क्या है, बाल्यावस्था मतलब किस उम्र से किस उम्र तक होती है। जैसे कि आप लिख सकते हैं साधारण से आपका बालक का जो 2 वर्ष के बाद से आपका 13 वर्ष की आयु तक पहुंचने तक की जो उम्र होती है वो आपकी बाल्यावस्था की होती है। इसमें भी कई स्टेजेस में आप बांट सकते हैं अगर आपको समय हो तो। उसके बाद सामाजिक विकास में आप बता सकते हैं कि वो जो 2 स्टेज होता है, 2 से लेकर आपका पाँच साल सात साल तक की उम्र में जो एक बाल्यावस्था का विकास होता है, उस उम्र में जो बच्चे का सामाजिक विकास होता है, संवेगात्मक विकास होता है कि किस तरह से बच्चा धीरे धीरे समूह में रहना सीखता है, किस तरह से लोगों के साथ मिलकर बांटना सीखता है, खेलना सीखता है, नियमों का पालन करना सीखता है, उसके अंदर धीरे धीरे संवेगात्मक इमोशंस का डेवलपमेंट होता है, गुस्सा करता है, ईर्ष्या करता है। तो इस तरह की चीज़ों को आपको पॉइंट बाय पॉइंट सोचकर अलग-अलग लिखना है। तो पहले आप सामाजिक विकास के बारे में थोड़ा समझाएंगे और इसके बाद फिर संवेगात्मक विकास को। इस तरह से अगर आप अपने उत्तर को लिखेंगे तो आपका उत्तर पूरा भी हो जाएगा और सिस्टमेटिक भी लगेगा कि आपको जो क्वेश्चन का आंसर करना वो करना। साथ ही साथ आप जो है वर्ड्स का ध्यान रखें, पेजेस के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस करने की जरूरत नहीं है। अगर LONG Answer Type Question है, तीन पेजेस आप मैक्सिमम ध्यान रखें, इतने में आपका जो है चार सौ वर्ड हो जाता है। बट फिर भी अगर आपको समय मिले तो आप उसको एक आध पेज एक्स्ट्रा लिखें, बट समय मिलने के बाद तीन पेज तो आपको लिखना ही है और चार सौ वर्ड का फोकस रखना है आपको, तो ये कर ले। अगला क्वेश्चन है आपका, discuss in detail the psycho social development theory of Erikson. Erikson के मनोसामाजिक सिद्धांत की विस्तृत व्याख्या करें। जी हाँ दोस्तों, ये प्रश्न देखिए, अब ऐसे कुछ प्रश्न हैं जो कि आपके बिल्कुल भी पूछे जाने हैं। इसमें एक क्वेश्चन रह गया, शायद आप और ऐड कर लें। पियाजे का थ्योरी जो होता है, तो आप उसको भी ध्यान रखें। पियाजे का संज्ञानात्मक, अ, जो विकास का सिद्धांत है उसे भी ऐड कर। तो ये एरिक्सन की थ्योरी, इसे आप रेडी कर लें। साथ ही साथ discuss the cognitive theory of Vygotsky, तो वाइगोत्स्की का जो थ्योरी है इसे कर ले। और ये क्वेश्चन का सॉल्यूशन भी मैंने पहले आपको प्रोवाइड कराया है, अगर अभी तक आप लोग के पास सॉल्यूशन नहीं है तो प्लीज़ मुझे आप बताएं, तो मैं आपको ये शेयर भी कर दूंगा। तो फिलहाल अभी हम लोग बात कर रहे थे क्वेश्चन को ले, अ, सॉल्व सॉल्यूशन के बारे में, तो अभी फ़िलहाल उसके ऊपर फोकस करते हैं। तो discuss the cognitive theory of Vygotsky and compare it with पियाजे कॉग्निटिव थ्योरी, यानी कि वाइगोत्स्की के थ्योरी को पहले आपको बताना है कि वाइगोत्स्की के संज्ञानात्मक सिद्धांत क्या है और इसकी तुलना आपको करनी है जो पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत है उसके साथ में। तो जब भी तुलना करें, एक छोटा सा बॉक्स बनाएं, एक साइड लिखें आपके पियाजे की थ्योरी और एक साइड लिखें आप वाइगोत्स्की की थ्योरी, और दोनों के बीच में point one, point two, point three. तो क्योंकि ये LONG Answer Type Question में आया है तो कम से कम छः से सात पॉइंट्स आप अंतर के लिए ज़रूर रखें। इसके बाद आप, अ, पूरा फोकस रखेंगे, कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी को अच्छे से समझाएंगे और आखिर में पांच पॉइंट्स के बीच में आप अंतर करके इस क्वेश्चन को अंतर करेंगे पियाजे की थ्योरी के साथ में। यूनिट फोर में ज़्यादा टॉपिक नहीं है, तो जहाँ से आपका दो तीन प्रश्न बनता है, जैसे कि ग्लोबलाइजेशन, ये प्रश्न संख्या चार पहले आप देख लीजिए, मैं समझा देता हूँ आपको। तो यूनिट फोर में आपका जैसे कि, अ, अर्बनाइजेशन यानी शहरीकरण, नगरीकरण, वैश्वीकरण है, आतंकवाद है, राष्ट्रीय एकता, ये कुछ प्रमुख टॉपिक है जिनको कि आपको तो पढ़ के जाना है, बिल्कुल तैयार करना है, इनके ऊपर प्रश्न आ सकता है। इसके बाद ये जो टेंशन है, यहाँ पे आप टेररिज्म भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन जैसे कि मैंने यहाँ पे दे दिया है तो आपको ये दो प्रश्न भी अगर आप तैयार करें इसमें से कोई एक आ सकता है। तो यहाँ पे बोला है कि भाई तनाव को परिभाषित करें और भावात्मक यानी कि तनाव को कम करने की विधियों का सविस्तार वर्णन करें। यहाँ पे देखिए तनाव है तो माफ़ करिएगा, यहाँ पे इसको हम तनाव कर देते हैं। सो आप यहाँ पे तनाव लिख दें कि तनाव को कम करने की कम करने की विधियों का सविस्तार वर्णन करें। तनाव कम करने की विधियों की में शिक्षक की क्या भूमिका या शिक्षा की क्या भूमिका, दोनों प्रश्न आ सकता है, तो आप इस तरह से इसको लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है डिफाइन टेररिज्म। आपको पहले भी मैं इसके उत्तर दे चुका हूं और इसके क्वेश्चन के बारे में बता भी चुका हूं, तो इस प्रश्न को भी आप जरूर कर लें कि भाई आतंकवाद क्या है, आतंकवाद क्या है, and reveal the suggestion for removal of terrorism. Also discuss the role of education in preventing terrorism. मतलब कि आपको बताना है कि आतंकवाद क्या है, इसकी परिभाषा देनी है, फिर आतंकवाद को दूर करने के लिए सुझाव का उल्लेख करना। तो पहले पार्ट में आपको आतंकवाद की परिभाषा देनी है, तो ये आपका देना पार्ट वन, इसको पहले अच्छे से लिखेंगे। इसके बाद इस क्वेश्चन में कि इसको दूर करने के सुझाव, तो कम से कम दस पॉइंट यहाँ लिख दीजिए आप कि एजुकेशन है एक अच्छा शिक्षा, सामाजिक जागरूकता फैलाना, रोजगार के साधन उपलब्ध कराना, उसके बाद जो है धार्मिक धर्म गुरुओं को आगे बढ़कर आना चाहिए और आतंकवाद के ऊपर अपने विचार प्रस्तुत करना चाहिए, इसकी बुराइयों के बारे में युवा वर्ग या समाज को परिचित कराना चाहिए। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं बहुत सारे पॉइंट। आतंकवाद को दूर करने में शिक्षा की क्या भूमिका। अब देखिए आतंकवाद कैसे दूर कर सकता है, मतलब आतंकवाद को शिक्षा कैसे दूर करेगा, रोजगार उत्पन्न कर सकता है, लोगों को सही गलत के बीच में तर्क करने की क्षमता दे सकता है, और लोगों को जो है आतंकवाद से संबंधित जो बुराइयां और नुकसान उसके बारे में हम शिक्षा के माध्यम से समझ सकते हैं। शिक्षा प्राप्त करने जब हम विद्यालय जाते हैं, विद्यालय में शिक्षकगण हमें इसके बारे में, इसकी बुराइयों से जो नुकसान होता है उसके बारे में परिचित करा सकते हैं। इसकी रोकथाम के लिए हम क्या कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें हम शिक्षा के माध्यम से समझ सकते हैं। तो इस तरह से आपको अपने भी पॉइंट्स ऐड करने हैं यहाँ पे। सॉल्यूशन अगर चाहिए होगा दोस्तों तो आप प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताएं, मैं कोशिश करूंगा आपके सॉल्यूशन भी आप तक पहुंचा दूं। वैसे अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़े हैं तो आपको सॉल्यूशन अभी तक मिल भी गया होगा। सो, अगला क्वेश्चन है आपका एडोलेसेंस इज पीरियड. अब देखिए इस क्वेश्चन को तो मैंने वीडियो भी अपलोड किया है, तो होता आप लोगों ने देखा होगा कि जो आपका किशोरावस्था होती है वो बहुत ही तनाव और संघर्ष की उम्र होती है। इस वाक्य को आपको आपको एक्सप्लेन करना है, इसके परिभा मतलब व्याख्या करनी है। और ये जो स्टेटमेंट है स्टैनले हॉल ने दिया था, तो पहले आपको जो है इस लाइन को समझाना है, इसका मैंने सविस्तार वर्णन करके उत्तर दिया है, आप प्लीज़ को चेक करें। और स्टैनले हॉल का जो छोटा सा स्टेटमेंट है उसमें आपको बताना है, साथ ही साथ किशोरावस्था की क्या विशेषताएं होती हैं वो भी आपको लिखना है, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एडोलेसेंस भी आपको यहाँ पर बताना है, तो आप इसको भी ध्यान रखें, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ एडोलेसेंस क्या होता है। इसके बाद infancy is ideal period of learning, discuss the points and point out a brief but a clear outline of, यहाँ पे डियर लिख गया, माफ़ करिएगा, यहाँ पे क्लियर होगा, clear outline of a infant education. Sir याद रखें कि आपको बताना है कि जो इन्फेंसी यानी कि बाल्यावस्था होती है, यहाँ पे देखें बाल्यावस्था सीखने का आदर्श काल है। ये प्रश्न भी मैं आपको आ, करा चुका हूँ, इसका उत्तर भी दे चुका हूँ। अगर अभी तक आपने नहीं देखा तो प्लीज़ वीडियोस को चेक कर लें, या अगर आप टेलीग्राम ग्रुप में जुड़े हैं तो आप वहाँ से सॉल्यूशन ले लें।
सो इस कथन को आपकी विवेचना करते हुए शिशु शिक्षा के एक के ऊपर एक संक्षिप्त स्पष्ट रूपरेखा प्रस्तुत करनी है आपको। तो सबसे पहले आपको बताना है कि भाई बाल्यावस्था जो होती है वो सीखने का आदर्श काल क्यों होता है। इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पे बच्चे के अंदर जिज्ञासा होती है, हर एक चीज़ को वो नए दृष्टिकोण से देखता है, उसमें कुछ ना कुछ सृजनात्मक तरीके से काम करना चाहता है। तो इस तरह से जो ये उम्र होती है बच्चे के सीखने की सबसे उपयुक्त उम्र होती है। यहाँ पे उसके सीखने की क्षमता जो होती है वो बहुत ही तीव्र होती है। साथ ही साथ इस उम्र में जो भाषा सीखने के या नए चीज़ें सीखने का उसको जो तत्परता होती है वो और सारे उम्र में विकास के जो और उम्र होती है उससे काफ़ी ज़्यादा प्रबल होती है। तो इस चीज़ को समझाते हुए आपको बताना है। इसके बाद ये जो प्रश्न है आप सबको पता है कि इवेलुएट द कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन, आपको यहाँ पे बताना है कि evaluate the constitutional provision for education in India, यानी कि भारत में शिक्षा के संवैधानिक प्रावधानों का मूल्यांकन कीजिए। ये प्रश्न कई बार हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, सॉल्यूशन भी मैंने आपको प्रोवाइड किया है, अगर अभी तक नहीं हो तो आप प्लीज़ मुझे बताएँ ज़रूर, लेकिन इस क्वेश्चन को छोड़ना नहीं है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। यही जो प्रश्न मैं आपको बता रहा हूँ ये अति महत्वपूर्ण है, इनको आप नहीं छोड़ें, यहाँ से ही आपके सारे क्वेश्चन हो जाए। अगर अभी तक आपने तैयारी नहीं की है, अगर ठीक से समझ नहीं आ रहा कि मैं LONG Answer Type Question में क्या पढ़ूँ, तो आप इन क्वेश्चन को जरूर कर लें, आपको कुछ और पढ़ने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। प्रश्न संख्या 10 है, what is cognitive development, throw light on cognitive development theory, यानी कि ज्ञानात्मक विकास क्या है और ज्ञानात्मक विकास के सिद्धांतों पर प्रकाश डालिए। तो आपको ये लिखना है। सॉल्यूशंस आप जब भी करेंगे, इसका आंसर जब भी देंगे, सबसे पहले अच्छे से लिखेंगे आप। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मेन पॉइंट है आपका ज्ञानात्मक विकास क्या है, और इसके बाद आपको इस पे यहाँ ज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत, यहाँ पे सिद्धांत तो हो सकता है, सिद्धांत पर प्रकाश डालिए। तो आपको यहाँ पे ना जो अलग-अलग लेखकों ने जो अलग-अलग सिद्धांत दिए हैं ज्ञानात्मक विकास के, जैसे कि आपका वाइगोत्स्की की थ्योरी है, पियाजे की थ्योरी है, या और जो भी आपके जो इतने प्रमुख नहीं हैं, अगर नाम याद हो तो आप उनका नाम यहाँ पर मेंशन करें और किसी एक का संक्षिप्त विवरण करें। तो आपको जो ज़्यादा फोकस होना चाहिए वो इस पार्ट पे होना चाहिए कि कॉग्निशन क्या है या ज्ञानात्मक विकास क्या है, इसको आप डिटेल में समझाने का प्रयास करें। और उसके अलावा जो है आप जो भी आपके क्वेश्चंस हैं, आपका ये सेकंड पार्ट होगा जिसमें आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पर ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है। सो आप इसको बहुत डिटेल में लिखेंगे और इसके बाद ये सेक्शन को आप थोड़ा सा जो भी आपके संज्ञानात्मक विकास के जो ज्ञानात्मक विकास के जो भी पक्ष हैं या जो उसके संबंधित सिद्धांत हैं उनका नाम लिखेंगे, उनके जो प्रतिपादक हैं यानी कि जो जिन्होंने उसको बताया है उनके नाम लिखेंगे और उसके बाद में जो है किसी एक को जो छोटा हो सारांश में आप लिख सकते हैं उसे आप डिस्कस कर दें। प्रश्न संख्या 11 है, देखिए इसको भी देखते हैं यहाँ पे। अब प्रश्न संख्या 11 है, न्यू, ये जो हमारा है what is national education policy, देखिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986, ये आपका हर एक प्रश्न पत्र में आता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये आप किसी भी सब्जेक्ट में, आपके चार सब्जेक्ट थे, आपके हर एक सब्जेक्ट में ये कहीं ना कहीं डिस्कस किया गया, तो आप इसके तो तैयार करके चले ही जाए। और यहाँ पे देखिए क्राइम लिखा है, माफ़ करिएगा बड़ी दिक्कत हो जाती है। Describe, describe the functions of a teacher, ये प्रश्न संख्या यहाँ पे describe the function of a teacher for mental development of child. तो, तो बालकों के मानसिक विकास के लिए शिक्षकों के कर्तव्यों का वर्णन करिए। तो एक बच्चे के मानसिक विकास में एक शिक्षक का क्या कर्तव्य है, इसके बारे में आपको यहाँ पे बताना है। तो ये जो भी प्रश्न मैं बता रहा हूँ दोस्तों, सबसे पहले आप इनको जरूर तैयार करके जाएँ, बिल्कुल भी इन्हें ना छोड़ें। ये प्रश्न ऐसे हैं जो कि आने की पूरी संभावना। इसके अलावा देखिए जैसे मैंने बताया यूनिट फोर में, तो ये डिफाइन ग्लोबलाइजेशन, इसको आप करके जाएँ। How globalization and education are related to each other. तो ग्लोबलाइजेशन यानी कि वैश्वीकरण और शिक्षा एक दूसरे से किस प्रकार से संबंधित है, इसकी व्याख्या करनी है। तो वह आपको पहले ग्लोबलाइजेशन की एक दो परिभाषाएं अच्छी वाली लिख देनी है और उसके बाद आपको पूरा फोकस करना है कि शिक्षा, पहले आप बता देंगे थोड़ा सा कि ग्लोबलाइजेशन किस तरह से शिक्षा को प्रभावित करता है और फिर आप बताएंगे कि वैश्वीकरण, अ, जो है किस प्रकार से शिक्षा पे निर्भर है। इस तरह से करते हुए आप जो है अपने प्रश्न का उत्तर लिखने का प्रयास करेंगे। तो क्वेश्चन लिखने में आपको समझना है कि आपके क्वेश्चन को स्टार्ट कैसे करना और क्वेश्चन को किस तरह से आगे बढ़ाते हुए समाप्त करना, ये भी ध्यान रखना आपको एग्जाम में। ये सोचने समझने के लिए आपको बहुत ज़्यादा समय नहीं मिलेगा, इसलिए मैंने आपके लिए ये जो महत्वपूर्ण चौदह पंद्रह प्रश्न है ये आप तक लेकर आया हूँ, ताकि आप इनको इतना भी प्रश्न तैयार कर लेते हैं तो LONG ANSWER TYPE पे आपको कोई ज़्यादा परेशानी नहीं होने वाली। तो इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लें। अगले वीडियो में अभी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन को, जिनको कि आप बना सकते हैं, क्योंकि सॉल्यूशन देने में अभी काफ़ी समय लग जाएगा और आप अभी अपनी तैयारियों में लगे हुए हैं। तो जिनको सॉल्यूशन चाहिए होगा आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन करके वहाँ से आप पूछ सकते हैं, या फिर आप ऐसा कर सकते हैं कि आप मुझे जो है आ, कमेंट में भी मैसेज करके आप बोल सकते हैं। तो आप जैसा भी कंफर्टेबल समझिए आप मुझे कांटेक्ट कर लें। अगर आपके पास आंसर हो तो बिल्कुल आप अपने आंसर के ऊपर पूरा फोकस करें, आप उसे दोबारा रिवाइज करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद and all the best for your exam. बिल्कुल अच्छे से अपने एग्जाम को दें, कोई भी मन में दुविधा ना रखें, घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपने पूरी तैयारी की है, आपके एग्जाम अच्छे ही होंगे। सो, मिलते हैं हम लोग एक और वीडियो में और फिर हम लोग कोशिश करेंगे आपके लिए कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करें।